हेलो गाइस, ये तो आप सभी जानते हैं कि कल 26 जुलाई 2023 को लोकसभा में narendar modi government के अगेंस्ट No-Confidence Motion या अविश्वास प्रस्ताव प्रेजेंट किया गया है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि No-Confidence Motion क्या होता है, इसको प्रेजेंट करने का क्या procedure है, कौन इसको प्रेजेंट कर सकता है, इंडिया में किस-किस government के खिलाफ इसको लाया गया है और अभी प्रेजेंट में government की क्या पोजीशन है No-Confidence Motion के अगेंस्ट में। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डेमोक्रेसी में कोई भी government तभी तक सत्ता में रह सकती है जब तक कि उसके पास लोकसभा में बहुमत है। अविश्वास प्रस्ताव ऑपोजिशन पार्टी के द्वारा government के खिलाफ लाया गया एक ऐसा प्रस्ताव है जिसमें government हाउस में या लोकसभा में अपना बहुमत सिद्ध करती है। इस प्रस्ताव को लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। अगर ये प्रस्ताव पास हो जाता है तो government को रिजाइन करना पड़ता है, अर्थात किसी भी कारण से यदि government अपना बहुमत सिद्ध नहीं कर पाती है तो उसे रिजाइन करना पड़ता है। लोकसभा का कोई भी मेंबर इस प्रस्ताव को ला सकता है, परंतु इस प्रस्ताव को कम से कम 50 लोकसभा मेंबर्स की मंजूरी प्राप्त होनी चाहिए। जो मेंबर इस प्रस्ताव को प्रस्तुत कर रहा है उस मेंबर के No-Confidence Motion पर साइन होने चाहिए और उसको यह लोकसभा स्पीकर को सबमिट करना होता है। स्पीकर डिसाइड करता है कि वो इसको एडमिट करें या ना करें। अगर वो इसको एडमिट कर लेते हैं तो उन्हें इस पर डिस्कशन की डेट और टाइम डिसाइड करना होता है। रूल 198 के अकॉर्डिंग No-Confidence Motion में किसी डिटेल की जरूरत नहीं होती है, एक लाइन का भी हो सकता है, जिसमें ये कहा जाता है कि मंत्रिपरिषद का government में विश्वास खत्म हो गया है। चलिए अब जानते हैं कि इस समय की क्या स्थिति है, किसने No-Confidence Motion पेश किया है और किसके खिलाफ। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने congress पार्टी के डेप्यूटी लीडर गौरव गोगोई के द्वारा प्रस्तुत No-Confidence Motion को एडमिट किया है। ये 26 जुलाई 2023 को मूव किया गया है narendar modi government के खिलाफ मणिपुर हिंसा को लेकर। इस समय पार्लियामेंट में 543 सीट्स हैं, जिसमें से कि 6 सीट्स एम्प्टी हैं, तो मेजॉरिटी के लिए 269 सीट्स की जरूरत है और एनडीए government के पास 332 सीट्स हैं, तो मोदी government के पास फुल मेजॉरिटी है। इस प्रस्ताव का गिरना बिल्कुल तय है। लेकिन ऑपोजिशन अक्सर No-Confidence Motion को government के खिलाफ एक हथियार की तरह इस्तेमाल करने की कोशिश करता है, ताकि वो government को कुछ मुद्दों को लेकर कटघरे में खड़ा कर सके। आइए जानते हैं इंडिया में कितनी बार इस प्रस्ताव को लाया गया है और किस government के खिलाफ। 26 जुलाई 2023 को पेश किया गया No-Confidence Motion 28वां प्रस्ताव है।
इससे पहले 27 बार ये मोशन लोकसभा में पेश किया गया है। सबसे पहला प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू की government के अगेंस्ट 1963 में लाया गया था आचार्य जेबी कृपलानी के द्वारा। 28 में से 15 बार ये प्रस्ताव इंदिरा गांधी की government के खिलाफ लाया गया है। मतलब इंदिरा गांधी जी ने अपने 16 इयर्स के कार्यकाल में 15 बार इस No-Confidence Motion को फेस किया है। तीन बार लाल बहादुर शास्त्री और नरसिम्हा राव की government के खिलाफ इसको लाया गया। दो बार मोरारजी देसाई और narendar modi के खिलाफ और जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी की government के खिलाफ एक एक बार इसको लाया गया है। इंडिया में No-Confidence Motion के कारण तीन बार government गिरी है। 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी government, 1990 में वीपी सिंह की government, 1997 में एच डी देवगौड़ा की सरकार। होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और इस तरह की दूसरी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.